आज का पाठ है नाटक लिखने का व्याकरण। इस पाठ को पढ़ने के बाद हम इस पाठ के कुछ प्रश्नोत्तर भी देखेंगे। नाटक शब्द की उत्पत्ति संस्कृत की नट धातु से हुई है। साहित्य जगत की नाट्य विधा में निर्देशक कथा वस्तु और संवादों की आवश्यकता के अनुसार पात्रों से अभिनय पात्रों को अभिनय करने का निर्देश देता है। नाटक है क्या? तो ये आपकी जो पुस्तक में दिया गया है उससे थोड़ा अलग हटकर एक सामान्य सी जानकारी मैं यहाँ दे रही हूँ। तो नाटक रंगमंच के माध्यम से जीवन के यथार्थ को प्रस्तुत करने का माध्यम है। हिंदी साहित्य की वह विधा है जिसमें हम न केवल पढ़कर सुनकर बल्कि देखकर भी किसी समस्या, संदेश, विषय के बारे में जानकारी ले सकते हैं, बल्कि इसके द्वारा किसी समस्या के मूल तक भी पहुंचा जा सकता है। नाटक की नाटक विधा की चर्चा आचार्य भरत मुनि ने नाट्यशास्त्र में भी की है और भारत में ही नाट्यशास्त्र की रचना सबसे पहले हुई थी। नाटक की परंपरा हजारों सालों से चली आ रही है और इस विषय में सबसे प्राचीन ग्रंथ नाट्यशास्त्र को माना गया है। आचार्य भरत मुनि नाटक की उत्पत्ति दैवी शक्ति से मानते हैं, इसीलिए इनका सिद्धांत दैवी उत्पत्ति का सिद्धांत माना जाता है। नाटक को पंचम वेद भी कहा गया है। हिंदी नाटक का जन्म उन्नीसवीं सदी में माना जाता है। इस पाठ को इस पाठ में हम क्या क्या पढ़ेंगे? नाटक की ऐसी कौन सी विशेषता है जो इसे अन्य विधाओं से अलग करती है, नाटक और अन्य विधाओं में। और उसके बाद जानेंगे नाटक के तत्व क्या हैं, नाटक में कौन कौन से तत्व होते हैं, नाटक में समय के बंधन का क्या महत्व है, नाटक के विषय क्या होने चाहिए, नाटक में स्वीकार और अस्वीकार की अवधारणा क्या है, नाटक की शिल्प संरचना कैसी होनी चाहिए।
कविता, कहानी, उपन्यास की तरह नाटक भी साहित्य के अंतर्गत ही आता है और इसकी रचना में कुछ अंतर है। क्या अंतर है, कहाँ से वह अंतर आया, तो इसे जानते हैं। हमारी भारतीय परंपरा में नाटक को दृश्य काव्य की संज्ञा दी गई है। ऐसी कविता जिसे देखा जा सकता है, दृश्य काव्य, और यहीं से नाटक अपनी निजी और विशेष प्रकृति ग्रहण करता है। वह है उसका लिखित रूप से दृश्यता की ओर अग्रसर होना। तो कहने का अर्थ है कि जहाँ साहित्य की अन्य विधाएं अपने लिखित रूप में ही एक निश्चित और अंतिम रूप ले लेती हैं, पा लेती हैं, वहीं नाटक अपने लिखित रूप में सिर्फ एक आयामी ही होता है। और उसमें संपूर्णता कब आती है? जब उस नाटक का मंचन होता है।
तो कहने का अर्थ है साहित्य की दूसरी विधाएं पढ़ने या फिर सुनने तक की यात्रा तय करती हैं, लेकिन नाटक पढ़ने सुनने के साथ साथ देखने के तत्व को भी अपने भीतर समाये हुए है। अब नाटक के एक बहुत ही प्रमुख अंग की बात करते हैं, वह है समय का बंधन। तो नाटक लिखते समय नाटककार को इस विशेषता का हमेशा ध्यान रखना चाहिए। ये नाटक की एक विशेषता है कि समय का बंधन उसमें रखा जाता है। उसे शुरू से लेकर अंत तक एक निश्चित समय सीमा के भीतर पूरा होना होता है और यह बात, समय का यह बंधन नाटक की रचना पर पूरा असर डालता है। नाटककार अगर अपनी रचना को भूतकाल से या किसी और लेखक की रचना को भविष्यकाल से उठाता है तो इन दोनों ही स्थितियों में उसे नाटक को वर्तमान काल में ही, आज में ही संयोजित करना होता है। यही कारण है कि नाटक के मंच निर्देश हमेशा वर्तमान काल में ही लिखे जाते हैं। अब कहने का अर्थ यह है कि चाहे काल कोई भी हो, उसे एक विशेष समय में, एक विशेष स्थान पर वर्तमान काल में ही घटित होना है। जो भी आप मंच पर अभिनीत कर रहे हैं, मंचित कर रहे हैं, तो वह वर्तमान काल में ही घटित होना है। और जैसे किसी ऐतिहासिक या पौराणिक घटना को कहानी, उपन्यास या कविता में उसके मूल संदर्भ में हम उसी काल में रखकर उसको पढ़ सकते हैं, पर नाटक में उसे हमारी आंखों के सामने ही एक बार फिर से घटना है, फिर से घटित होना है। समय को लेकर एक और तथ्य यह भी है कि साहित्य की जो दूसरी विधाएं हैं, कहानी, उपन्यास, कविता, इनको तो हम कभी भी पढ़ते या सुनते बीच में रोक सकते हैं, फिर कुछ समय बाद वहीं से शुरू कर सकते हैं, लेकिन नाटक के साथ ऐसा संभव नहीं है। अब एक और बात समय के बंधन से संबंधित कि एक नाटककार को यह भी सोचना ज़रूरी है कि दर्शक कितनी देर तक किसी कहानी को अपने सामने घटित होता देख सकता है। ऐसा तो नहीं कि सुबह आठ बजे से रात आठ बजे तक एक नाटक चल रहा है और लोग बैठे हुए हैं, ऐसा तो संभव नहीं है। तो बहुत ध्यान रखना पड़ता है कि समय को किस तरह से रखा जाए, समय के बंधन को, उसकी सीमाओं को किस तरह से ध्यान में रखकर नाटक लिखा जाए। नाटक में अच्छा समय का बंधन तो रखना है और किसी भी चरित्र का पूरा विकास भी उसी समय समय के बंधन को ध्यान में रखते हुए करना भी है। और नाटक के जैसे तीन अंक होते हैं, प्रारंभ, उसका जो आरंभ, मध्य और अंत, आरंभ, मध्य, अंत। तो उसे भी समय को ध्यान में रखकर बांटने की ज़रूरत है। तो अगर हम भरत लिख भरत मुनि लिखित नाट्यशास्त्र की बात करें तो उसमें भी नाटककारों से अपेक्षा की गई थी कि नाटक के हर एक अंक की अवधि कम से कम अड़तालीस मिनट की रखी जाए। तो ये उस समय की बात है। और अब बात करते हैं दूसरे महत्वपूर्ण अंग की नाटक के, वह है शब्द। शब्द तो हमने जब अभी कविता लेखन, कविता कैसे बनती है वह पाठ पढ़ा था, उसमें भी हमने जाना था कि शब्द बहुत ही महत्वपूर्ण अंग है कविता का। तो इसी तरह से नाटक का भी बहुत महत्वपूर्ण अंग है शब्द। वैसे तो साहित्य की सभी विधाओं के लिए यह आवश्यक है, लेकिन कविता और नाटक के लिए शब्द का विशेष महत्व है। और नाटक की दुनिया में शब्द अपनी एक नई निजी और अलग अस्मिता, अपना एक अलग अस्तित्व बनाता है। हमारे नाट्यशास्त्र में वाचिक, वाचिक अर्थ मतलब बोले जा बोले जाने वाले शब्द को नाटक का शरीर कहते हैं। तो हम कह सकते हैं कि शब्द को नाटक का शरीर कहा जाता है। कहानी तथा उपन्यास शब्दों के माध्यम से किसी स्थिति, वातावरण या कथानक का वर्णन करती है। तो या अधिक से अधिक उसका चित्रण हम शब्दों से कर सकते हैं। यही कारण है कि इसे वर्णित या नैरेटिव विधा कह दिया जाता है। कविता थोड़ा सा और आगे है, उसमें हम बिंब, प्रतीक, शब्द, इसमें जो है शब्दों को हम बिंब प्रतीक में बदल सकते हैं। तो सभी साहित्य की सभी विधाओं में कविता ही नाटक के निकट जान पड़ती है। तो कहानी या उपन्यास में भी वर्णन घटित होता है, लेकिन नाटक में जो कुछ घटित होता है वह हमारी आंखों के सामने घटित होता है और यही अंतर है नाटक का कहानी या उपन्यास से। उसमें भी कुछ घट रहा है, हम अपने हम जब पढ़ रहे हैं उसको या सुन रहे हैं तो कल्पना में सोचते रहते हैं, लेकिन नाटक में वह कहानी हमारी आंखों के सामने घटित होती है। तो इसी आधार पर हम कह सकते हैं कि एक कवि सफल नाटककार भी हो सकता है। ऊपर के तथ्यों को ध्यान में रखते हुए हम कह सकते हैं कि एक नाटककार के लिए ज़रूरी है कि वह अधिक से अधिक संक्षिप्त और सांकेतिक भाषा का प्रयोग करे, जिसमें एक कवि बहुत सक्षम होता है अपनी बात को कम से कम शब्द में कह सकने की प्रतिभा होती है एक कवि में। तो इसीलिए एक कवि एक अच्छा नाटककार हो सकता है, क्योंकि नाटक में भी हम वही अपेक्षा करते हैं कि संक्षिप्त और सांकेतिक भाषा का प्रयोग किया जाए तो अच्छा। और अच्छा नाटक वही होता है जो लिखे या बोले गए शब्दों से भी ज़्यादा ध्वनित करे, वह भी दर्शकों तक पहुंचाए जो लिखा या बोला नहीं जा रहा है। तो नाटक का केवल एक मौन, साइलेंस, अंधेरा, स्टेज पर अंधेरा या कोई खास ध्वनि प्रभाव कहानी या उपन्यास के बीस पच्चीस पृष्ठों की बराबरी कर सकता है। अब बात करते हैं कथ्य की। तो एक अच्छा नाटककार एक अच्छा कुशल संपादक भी होता है, क्योंकि उसे यह कला आती है कि वह घटना, स्थिति और दृश्य को इस प्रकार क्रम में रखे कि कथा का विकास शून्य से शिखर की ओर हो। अब बात करते हैं संवाद की। तो संवाद के बिना तो नाटक ही संभव नहीं है। तो संवाद ही वह तत्व है जो एक सशक्त नाटक को एक कमजोर नाटक से अलग करता है। और कैसा संवाद होना चाहिए? संवाद अपने आप में वर्णित या चित्रित ना होकर क्रियात्मक होने चाहिए। संवादों को दृश्यात्मक होना चाहिए, और अगर ऐसे हैं तो एक नाटक को सशक्त नाटक बनाते हैं ऐसे संवाद जो लिखे या बोले जाने वाले संवादों से ज़्यादा उन संवादों के पीछे निहित अनलिखे और अनकहे संवादों की ओर आपको ले जाते हैं। इंग्लिश में हम इसको सब टेक्स्ट कहते हैं। तो जिस नाटक में इस तत्व की जितनी ज़्यादा संभावनाएं होंगी वह नाटक उतना ही सफल होगा। उदाहरण के लिए हेमलेट का प्रसिद्ध संवाद है to be or not to be. तो संवाद अनगिनत संभावनाओं को उजागर कर देता है। नाटक स्वयं में एक जीवंत माध्यम है। कोई भी दो व्यक्ति जब आपस में मिलते हैं तो उनके विचारों में टकराहट कभी होती है, होना स्वाभाविक है। उनके विचार कभी मिलते हैं, कभी नहीं मिलते। और यही कारण है कि रंगमंच प्रतिरोध का सबसे सशक्त माध्यम है। वह कभी भी जैसा है वैसा है यथास्थिति को स्वीकार नहीं कर सकता। उसमें अस्वीकार की स्थिति भी बराबर बनी रहती है। एक जीता जागता जिसमें संवेदना है ऐसा प्राणी हमेशा तो संतुष्ट नहीं दिखाई देगा। वर्तमान परिस्थितियों में कभी ना कभी उसको असंतुष्टि भी होती है। तो यही कारण है कि नाटक यथार्थ के नज़दीक है। तो नाटक में इस तरह की असंतुष्टि, छटपटाहट, प्रतिरोध, अस्वीकार जैसे नकारात्मक तत्वों की उपस्थिति भी देखने को मिलेगी। और जितनी इस तरह के नकारात्मक तत्वों की उपस्थिति होगी उतना ही वह दर्शक के मन को छुएगा या उतना ही गहरा और सशक्त नाटक साबित होगा।
और हमारे आधुनिक नाटककारों को तो नायक से ज़्यादा खलनायक ही अधिक आकर्षित करते हैं। नाटक लिखते समय यह भी अत्यंत ज़रूरी है कि नाटक में जो चरित्र प्रस्तुत किए जाएं वे सपाट, सतही टाइप न हो। जिस प्रकार हम अपनी रोज़मर्रा की ज़िंदगी में किसी भी व्यक्ति को सिर्फ अच्छा या बुरा नहीं कह सकते, उसी तरह नाटक की कहानी में भी चरित्रों के विकास में इस बात का ध्यान रखना चाहिए कि वे स्थितियों के अनुसार, जैसी सिचुएशन है उसी के अनुसार अपनी क्रिया प्रतिक्रिया बताते चलें, व्यक्त करते चलें। तो नाटककार नाटक के कथानक के माध्यम से जो भी कुछ कहना चाहता है उसे अपने चरित्रों और उनके बीच होने वाले जो परस्पर संवाद हैं उनसे ही वह अभिव्यक्त करता है। लेकिन ऐसा कभी भी ना लगे कि वह पहले से ही निश्चित विचारों को मात्र शब्दों के माध्यम से व्यक्त कर रहा है। तो फिर ऐसी स्थिति में नाटक नाटक ना होकर सिर्फ शब्दों का शब्दों के रूप में विचारों का एक पुंज सा होकर रह जाता है। तो हमें याद रखना चाहिए कि इन शब्दों को बोलने वाले पात्र मंच पर सचमुच के हाड़ मांस से युक्त जीवित प्राणी होते हैं, ना कि कविता, कहानी और उपन्यास में उपस्थित होने वाले शाब्दिक चरित्र। तो संवाद जितने ज़्यादा सहज और स्वाभाविक होंगे, पात्र अनुकूल होंगे, चरित्र के अनुकूल होंगे, उतना ही दर्शक के मर्म को छुएंगे। तो यहाँ सहज स्वाभाविक होने से आशय भाषा की सरलता से कदापि नहीं है। संवाद चाहे कितने भी क्लिष्ट हों, कठिन हो, तत्सम हो, क्लिष्ट भाषा में क्यों ना लिखे गए हों, तो स्थिति और परिवेश की मांग के अनुसार यदि वे स्वाभाविक जान पड़ते हैं तो दर्शकों तक उनका पहुंचना मुश्किल नहीं होगा। अब बात करते हैं शिल्प और संरचना की। शिल्प और संरचना जिसके भीतर से नाटककार अपने कथ्य को व्यंजित करता है। आज हिंदी के नाटककारों के पास शिल्प की दृष्टि से कई तरह के विकल्प मौजूद हैं। उनके पास संस्कृत नाटकों का ढांचा है और जिसे हम पारिभाषिक शब्दावली में शास्त्रीय कहते हैं। लोक नाटकों का फॉर्म है जिसमें कोई लिखित आलेख नहीं है और सब कुछ मौखिक रचना प्रक्रिया के माध्यम से घटित होता है। पारसी नाटकों का अपना एक अलग शिल्प है जो शेरो शायरी, गीत संगीत, अतिरंजित संवादों पर आधारित होता है। इब्सन की तर्ज पर यथार्थवादी नाटकों का अपना एक मुहावरा है जो मुख्य मुख्यतः गद्य पर आश्रित होता है। इसके अतिरिक्त नुक्कड़ नाटक की अपनी अलग इम्पोर्टेंस है। तो नाटककार को तय करना होता है कि इनमें से किसी भी एक तरह के शिल्प का चुनाव करे, अलग अलग विकल्पों के मिश्रण से अपनी एक नई शैली तैयार करे या इन सबको छोड़कर बिल्कुल एक नया शिल्प लेकर प्रस्तुत हो। और ऐसा भी कहा जाता है कि कथ्य अपना शिल्प स्वयं निर्धारित कर लेता है और यही सही स्थिति भी है। लेकिन जब जब नाटककार ने पहले शिल्प या संरचना को तय कर लिया और फिर उसमें कहानी को फिट करने की कोशिश की, तो ऐसी कोशिशें अक्सर असफल देखी गई हैं। तो यह था नाटक लिखने का व्याकरण पाठ। और अब हम कुछ प्रश्नोत्तर देख लेते हैं।
तो ये जो तीन प्रश्न हैं इनके उत्तर आपको इस पैराग्राफ में से मिल जाएंगे। नाटक से आप क्या समझते हो? अगर एक अंक का आता है तो यहाँ से यहाँ तक आप इसका उत्तर लिख सकते हो। अगर ये तीन या चार अंक का है तो इसको आप यहाँ ये पूरा ले सकते हो और साथ में कुछ उदाहरण भी दे सकते हो नाटक के। और नाटक अपने किस रूप में संपूर्णता को प्राप्त करता है, तो ये एक अंक से अधिक का तो इसका उत्तर है ही नहीं, तो ये तो मंचन के पश्चात ही उसमें संपूर्णता आती है। नाटक साहित्य की अन्य विधाओं से कैसे अलग हो सक अलग है, तो ये भी एक अंक का ही प्रश्न है, तो इसका भी उत्तर यहाँ से और यहाँ तक आएगा कि लिखित रूप में तो एक आयामी होता है, अन्य विधाएं लिखित रूप में पूरी तरह होती हैं और इसे देखा भी जा सकता है। ये सब इसमें अन्य विधाओं से अंतर हैं। और इसके अलावा नकारात्मक तत्वों की उपस्थिति क्यों आवश्यक है, तो ये मैंने यहाँ पर कुछ बिंदु दे दिए हैं, इनको विस्तार देते हुए आप अपना उत्तर लिख सकते हो। ये अभी अभी हमने पाठ में पढ़ा भी है। नाटक के मुख्य तत्व कौन कौन से हैं, मुख्य तत्व या अंग घटक कौन से हैं, तो ये ग्यारह आप अपने उत्तर में लिख सकते हैं। उसके बाद है समय के बंधन का महत्व क्या है, ये पूरा उत्तर आप याद कर लीजिए। वैसे ये प्रश्न इम्पॉर्टेंट है। इसके अलावा ये प्रश्न भी इम्पॉर्टेंट है कि नाटक की कहानी बेशक भूतकाल या भविष्यकाल से संबंधित हो, वर्तमान काल में ही घटित होना पड़ता है, आशय स्पष्ट करें, तो ये उत्तर आप लिख सकते हैं उसमें। और ये सैम्पल क्वेश्चन में इस बार आया था, दिया है, तो हो सकता है इसी से मिलता जुलता आ जाए फाइनल में भी। तो नाटक लेखन में समय का बंधन क्या है, किस प्रकार रचना पर अपना असर डालता है, अस्सी से सौ शब्दों में आप लिखिए, तो ये हिंट है और इस तरह से आप इसको विस्तार देते सौ शब्द लिख सकते हैं। और इसके साथ ही यह पाठ समाप्त होता है। धन्यवाद।